भगवान का ध्यान करते हैं और शुरू करते हैं अड़तीसवां अध्याय, अक्रूरजीकी व्रज-यात्रा। श्री शुकदेव जी कहते हैं, परीक्षित, महामती अक्रूर जी भी वह रात मथुरापुरी में बिताकर प्रातःकाल होते ही रथ पर सवार हुए आनंद बाबा के गोकुल की ओर चल दिए। परम भाग्यवान अक्रूर जी व्रज की यात्रा करते समय मार्ग में कमल नयन भगवान श्री कृष्ण की परम प्रेममयी भक्ति से परिपूर्ण हो गए। वे इस प्रकार सोचने लगे, मैंने ऐसा कौन सा शुभ कर्म किया है, ऐसी कौन सी श्रेष्ठ तपस्या की है, अथवा किसी सत्पात्र को ऐसा कौन सा महत्वपूर्ण दान दिया है जिसके फलस्वरूप आज मैं भगवान श्री कृष्ण के दर्शन करूंगा। अगर जैसे हम भी भगवान के दर्शन करने के लिए जाएं तो भी हम भी यही सोचेंगे कि ऐसे हमने कौन से कर्म किए हैं जिससे हमको भगवान के दर्शन हो रहे हैं। वैसे ही अक्रूर जी भी सोच रहे हैं, कोई भी ऐसे ही सोचेगा। मैं बड़ा विषयी हूँ, ऐसी स्थिति में बड़े बड़े सात्विक पुरुष भी जिनके गुणों का ही गान करते रहते हैं, दर्शन नहीं कर पाते। उन भगवान के दर्शन मेरे लिए अत्यंत दुर्लभ हैं, ठीक वैसे ही जैसे शूद्र कुल के बालक के लिए वेदों का कीर्तन। बिल्कुल ऐसे ही जब विभीषण जी राम जी से मिलने जाते हैं ना, तो वो भी बिल्कुल ऐसे ही सोच रहे होते हैं कि आज मैं भगवान के दर्शन करूंगा। वैसे ही अक्रूर जी भी सुन अक्रूर जी भी ऐसे ही सोच रहे हैं। परंतु नहीं, मुझ अधम को भी भगवान श्री कृष्ण के दर्शन होंगे ही, क्योंकि जैसे नदी में बहते हुए तिनके कभी-कभी इस पार से उस पार लग जाते हैं, वैसे ही समय के प्रवाह से भी कहीं कोई इस संसार सागर को पार कर सकता है। जैसे कबीरदास जी ने कहा था, कहत कबीर सुनो भाई साधो, पार उतर गए संत जनारे। अवश्य ही आज मेरे सारे अशुभ नष्ट हो गए। भगवान के अगर भगवान के दर्शन हो गए तो इसका मतलब लाइफ में जितने भी आपने कर्म किए हैं वो सब सही, जितनी भी चीज़ें आपने संसार में करी हैं, पूरी लाइफ आपने जितनी भी चीज़ें करी हैं वो सब सही हो गई। इसीलिए लिखा है अवश्य आज ही मेरे सारे अशुभ नष्ट हो गए, ऐसा वो सोच रहे हैं। आज मेरा जन्म सफल हो गया, क्योंकि आज मैं भगवान के उन चरण कमलों में साक्षात नमस्कार करूंगा जो बड़े बड़े योगी यतियों के भी, के भी केवल ध्यान के ही विषय हैं। जो भगवान ध्यान में भी नहीं आते उनके दर्शन करेंगे आज अक्रूर जी। अहो, कंस ने तो आज मेरे ऊपर बड़ी कृपा की है। उसी कंस ने, उसी कंस के भेजने से मैं इस भूतल पर अवतीर्ण स्वयं भगवान के चरण कमलों के दर्शन पाऊंगा, जिनके नख मंडल की कांति का ध्यान करके पहले योगियों पहले पहले युगों के ऋषि महर्षि इस अज्ञान रूप अपार अंधकार राशि को पार कर चुके हैं। स्वयं वही भगवान तो अवतार ग्रहण करके प्रकट हुए हैं। ब्रह्मा, शंकर, इंद्र आदि बड़े बड़े देवता जिन चरण कमलों की उपासना करते रहते हैं, स्वयं भगवती लक्ष्मी एक क्षण के लिए भी जिनकी सेवा नहीं छोड़ती, प्रेमी भक्तों के साथ बड़े बड़े ज्ञानी भी जिनकी आराधना में संलग्न रहते हैं, भगवान के वही चरण कमल गौओं को चरने के लिए ग्वाल बालों के साथ वन वन में विचरते हैं, वह ही सुर मुनि वंदित श्री चरण गोपियों के वक्षस्थल पर लगी हुई केसर से रंग जाते हैं, चिन्हित हो जाते हैं। ये वाला श्लोक जो है एक बार फिर से पढ़ते हैं। ब्रह्मा, शंकर, इंद्र आदि बड़े बड़े देवता जिन चरण कमलों की उपासना करते रहते हैं, स्वयं भगवती लक्ष्मी एक क्षण के लिए भी जिनकी सेवा नहीं छोड़ती, प्रेमी भक्तों के साथ बड़े बड़े ज्ञानी भी जिनकी आराधना में संलग्न रहते हैं, भगवान के वही चरण कमल गौओं को चराने के लिए ग्वाल बालों के साथ वन में विचरते हैं, वही सुर मुनि वंदित श्री चरण गोपियों के वक्षस्थल पर लगी हुई केसर से रंग जाते हैं, चिन्हित हो जाते हैं। मैं अवश्य अवश्य उनका दर्शन करूंगा। मरकत मणि के समान सुस्निग्ध कांतिमान उनके कोमल कपोल हैं। कपोल का मतलब होता है गाल। तोते की ठोर के समान नुकीली नासिका है। होठों पर मंद मंद मुस्कान, प्रेम भरी चितवन, कमल से कोमल रत्नारे लोचन। मैं प्रेम और मुक्ति के परम दानी श्री मुकुंद के उस मुख कमल का आज अवश्य दर्शन करूंगा, क्योंकि हरिन मेरी दाईं ओर से निकल रहे हैं। भगवान विष्णु पृथ्वी का भार उतारने के लिए स्वेच्छा से मनुष्य की सी लीला कर रहे हैं। वह संपूर्ण लावण्य के धाम हैं, सौंदर्य की मूर्तिमान निधि हैं। आज मुझे उन्हीं का दर्शन होगा, अवश्य होगा। आज मुझे सहज में ही आंखों का फल मिल जाएगा। भगवान का इस कार्य कारण रूप जगत के दृष्ट मात्र हैं, दृष्टा मात्र हैं, और ऐसा होने पर भी दृष्टापन का अहंकार उन्हें छू तक नहीं गया है। उनकी चिन्मयी शक्ति से अज्ञान के कारण होने वाला भेद भ्रम अज्ञान से ही दूर से निरस्त रहे। वह अपनी योग माया से ही, योग माया जो है ना, वो भगवान की पराशक्ति को कहते हैं योग माया। फिर इसमें हम लोग ने ये भी पढ़ा है, लिखा है उनकी चिन्मयी शक्ति, ये चिन्मयी शक्ति और योग माया ये एक ही बात है, ये पराशक्ति की बात हो रही है। और फिर लिखा है अज्ञान के कारण होने वाला भेद भ्रम अज्ञान से दूर से निरस्त रहता है। भेद भ्रम का मतलब है माया, ठीक, तो माया जो है वो बिल्कुल दूर रहती है। अगर किसी को भगवत प्राप्ति हो जाए तो उसकी माया बिल्कुल दूर हो जाती है, इसलिए यहाँ पे इस तरीके से लिखा है वो, उनकी चिन्मयी शक्ति से अज्ञान के कारण होने वाला भेद भ्रम अज्ञान से दूर से निरस्त रहता है। वे अपनी योग माया से ही अपने आप में भ्रूविलास मात्र से प्राण, इंद्रिय और बुद्धि के बुद्धि आदि के सहित अपने स्वरूप भूत जीवों की रचना कर लेते हैं। भ्रूविलास मात्र से रचना कर लेते हैं, केवल भवों के इशारे से आदि के सहित अपने स्वरूप भूत जीव कर लेते हैं और उनके साथ वृंदावन की कुंजों में तथा गोपियों के घरों में तरह तरह की लीलाएं करते हुए प्रतीत होते हैं।
जब समस्त पापों के नाशक उनके परम मंगलमय गुण, कर्म और जन्म की लीलाओं से युक्त होकर वाणी उनका गान करती है, तब उस गान से संसार में जीवन की स्फूर्ति होने लगती है, शोभा का संचार होने लगता है, सारी अपवित्रताएं धुलकर पवित्रता साम्राज्य हो छा जाता है। परंतु जिस वाणी से उनके गुण, लीला और जन्म की कथाएं नहीं गाई जाती, वह तो मुर्दों को ही शोभित करने वाला है, होने पर भी नहीं के समान व्यर्थ है। जिनके गुणगान का ही ऐसा महात्म्य है, वही भगवान स्वयं यदुवंश में अवतीर्ण हुए हैं। किस लिए? अपनी ही बनाई हुई मर्यादा का पालन करने वाले श्रेष्ठ देवताओं का कल्याण करने के लिए। वही परम ऐश्वर्यशाली भगवान आज ब्रज में निवास कर रहे हैं और वहीं से अपने यश का विस्तार कर रहे हैं। यहाँ पे लिखा हुआ है कि भगवान ने अवतार लिया है यदुवंश में, किस लिए? उसका रीज़न दिया हुआ है एक, कि श्रेष्ठ देवताओं का कल्याण करने के लिए। लेकिन ये जो रीज़न है ये मेन रीज़न नहीं है। मेन रीज़न गीता में जैसे है ना, परित्राणाय साधुनाथ, मेन रीज़न ये है साधुओं का परित्राण करने के लिए। अब परित्राण शब्द का मतलब क्या होता है? जैसे जो संत जो होते हैं, भगवत प्राप्ति के बाद वो कोई भी संसार का कोई भी विषय ग्रहण नहीं करते हैं, क्योंकि उनका मन, बुद्धि, अहंकार सब कुछ दिव्य हो जाता है। तो उनको आनंद देने के लिए भगवान आते हैं। इसी शब्द को परित्राण कहते हैं। और इसी शब्द को रामानंदाचार्य जी की गीता के भाष्य में उन्होंने कई कई पेजेस में इसका एक्सप्लेनेशन दिया, कई पेजेस में इसको समझाया है, बहुत लंबे विषय में समझाया है परित्राण शब्द का मतलब। वो में सबसे मेन इंपॉर्टेंट रीज़न है भगवान का अवतार लेने का। लेकिन अक्रूर जी ने यहाँ पे ये एक, एक रीज़न दिया है, ये भी एक रीज़न है, परित्राणाय साधुना विनाशाय यश दुष्कृताम। तो वो भी और भी रीजन्स हैं, बहुत सारे रीज़न होते हैं भगवान के, बहुत कारण होते हैं भगवान के अवतार लेने के। सबसे मेन कारण जो है वो आप याद रखिएगा परित्राण है। क्योंकि परित्राण का मतलब क्या है कि जो भगवान के जो भगवत प्राप्त संत हैं वो केवल भगवान का ही आनंद ले सकते हैं, माया का आनंद नहीं ले सकते हैं, इसलिए भगवान उनके लिए आते हैं। रावण को तो भगवान वहीं से मार सकते थे। आगे बढ़ते हैं। वही परम ऐश्वर्यशाली भगवान आज व्रज में निवास कर रहे हैं और वहीं से अपने यश का विस्तार कर रहे हैं। उनका यश कितना पवित्र है और देवता लोग भी उस संपूर्ण मंगलमय यश का गान करते रहते हैं। इसमें संदेह नहीं कि आज मैं अवश्य ही उन्हें देखूंगा। मैं बड़े बड़े संतों और लोकपालों के भी एकमात्र आश्रय हैं, सबके परम गुरु हैं और उनका रूप सौंदर्य तीनों लोकों के मन को मोह लेने वाला है। कितने सुंदर होंगे भगवान, सही में। उन्होंने लिखा है रूप सौंदर्य जो है उनका वो तीनों लोकों के मन को मोह लेने वाला है। इतने सुंदर हैं वो। जो नेत्र वाले हैं उनके लिए वह आनंद और रस की चरम सीमा है। इसी से स्वयं लक्ष्मी जी भी जो सौंदर्य की अधीश्वरी हैं, उन्हें पाने के लिए ललकती रहती हैं। हाँ तो मैं उन्हें अवश्य देखूंगा, क्योंकि आज मेरा मंगल प्रभात है। आज मुझे प्रातः काल से ही अच्छे अच्छे शकुन दिख रहे हैं। जब मैं उन्हें देखूंगा तब सर्वश्रेष्ठ पुरुष बलराम तथा श्री कृष्ण के चरणों में नमस्कार करने के लिए तुरंत रथ से कूद पड़ूंगा, उनके चरण पकड़ लूंगा। ओ, उनके चरण कितने दुर्लभ हैं। बड़े बड़े योगी यति आत्म साक्षात्कार के लिए मन ही मन अपने हृदय में उनके चरणों की धारणा करते हैं, और मैं तो उन्हें प्रत्यक्ष पा जाऊंगा और लौट जाऊंगा उन पर, लौट जाऊंगा उन पर। उन दोनों के साथ ही उनके वनवासी सखा एक एक ग्वाल बाल के चरणों की भी वंदना करूंगा। एक बार फिर से पढ़ते हैं ये वाला श्लोक। जब मैं उन्हें देखूंगा तब सर्वश्रेष्ठ पुरुष बलराम तथा श्री कृष्ण के चरणों में नमस्कार करने के लिए तुरंत रथ से कूद पड़ूंगा, उनके चरण पकड़ लूंगा। ओह, उनके चरण कितने दुर्लभ हैं। बड़े बड़े योगी यति आत्म साक्षात्कार के लिए मन ही मन अपने हृदय में उनके चरणों की धारणा करते हैं, और मैं तो उन्हें प्रत्यक्ष पा जाऊंगा और लौट जाऊंगा उन, उन पर। उन दोनों के साथ ही उनके वनवासी सखा एक एक ग्वाल बाल के चरणों की भी वंदना करूंगा। मेरे अहो भाग्य, जब मैं उनके चरण कमलों पर गिर जाऊंगा तब क्या वे अपना कर कमल मेरे सिर पर रख देंगे? उनके वे कर कमल उन लोगों को सदा के लिए अभयदान दे चुके हुए हैं जो काल रूपी सांप के भय से अत्यंत घबरा कर उनकी शरण चाहते हैं, शरण में आ जाते हैं। इंद्र तथा दैत्य राज बलि ने भगवान के उन्हीं कर कमलों में पूजा की भेंट समर्पित करके तीनों लोकों का प्रभुत्व इंद्र पद प्राप्त कर लिया। भगवान के उन्हीं कर कमलों ने, जिनमें से दिव्य कमल की सी सुगंध आया करती है, अपने स्पर्श से रासलीला के समय व्रज युवतियों की सारी थकान मिटा दी थी। मैं कंस का दूत हूँ, उसी के भेजने से उनके पास जा रहा हूँ। कहीं वह मुझे अपना शत्रु तो ना समझ बैठेंगे। राम राम, वह ऐसा कदापि नहीं समझ सकते, क्योंकि वह निर्विकार हैं, सम हैं, अच्युत हैं, सारे विश्व के साक्षी हैं, सर्वज्ञ हैं। सर्वज्ञ मतलब सब कुछ जानते हैं। वह चित्त के बाहर भी हैं और भीतर भी। वह क्षेत्र वह क्षेत्रज्ञ रूप से स्थित होकर अंतःकरण की एक एक चेष्टा को अपनी निर्मल ज्ञान दृष्टि के द्वारा देखते रहते हैं। जैसे कई शास्त्रों में ऐसा लिखा भी रहता है कि एक वृक्ष है जिसमें एक पक्षी जो है वो सभी फलों को खा रहा है, लेकिन एक पक्षी जो है वो सिर्फ देख रहा है उसको। तो जो देख रहा है वो भगवान होते हैं और जो खा रहा है वो जीव होता है। ऐसा एग्जाम्पल दिया जाता है।
तब मेरी शंका व्यर्थ है। अवश्य ही मैं उनके चरणों में हाथ जोड़कर विनीत भाव से खड़ा हो जाऊंगा। वे मुस्कुराते हुए दया भरी स्निग्ध दृष्टि से मेरी ओर देखेंगे। उस समय मेरे जन्म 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 के समस्त अशुभ संस्कार उसी क्षण नष्ट हो जाएंगे। जब भगवत प्राप्ति होती है और जब भगवान के दर्शन होते हैं तो उन दर्शन से सभी जो संचित कर्म होते हैं वो नष्ट हो जाते हैं। तीन तरह के कर्म होते हैं, संचित, प्रारब्ध और क्रियमाण। तो उसमें संचित जो होते हैं वो भगवान के दर्शन से ही नष्ट होते हैं हमेशा। इसलिए यहाँ पे ऐसे लिखा है, अक्रूर जी कह रहे हैं मेरे जन्म जन्म के समस्त अशुभ संस्कार उसी क्षण नष्ट हो जाएंगे जब मैं उनके दर्शन करूंगा। और मैं निशंक होकर सदा के लिए परमानंद के कुटुंब का हूँ और उनका अत्यंत हित चाहता हूँ। उनके सिवा और कोई मेरा आराध्य देव भी नहीं है। ऐसी स्थिति में वे अपनी लंबी लंबी बाहों से पकड़कर मुझे अवश्य अपने हृदय से लगा लेंगे। आहा, उस समय मेरी तो देह पवित्र होगी ही, वह दूसरों को पवित्र करने वाली भी बन जाएगी। संत जो होते हैं ना, जिसकी भगवत प्राप्ति हो जाती है, वो दूसरों को पवित्र करने वाले भी बन जाते हैं। और उसी समय उनका आलिंगन प्राप्त होते ही मेरे कर्म में बंधन, जिनके कारण मैं अनादिकाल से भटक रहा हूँ, टूट जाएंगे, कर्म बंधन नष्ट हो जाएंगे। जब वे मेरा आलिंगन कर चुकेंगे और मैं हाथ जोड़ सिर झुकाकर उनके सामने खड़ा हो जाऊंगा, तब वे मुझे चाचा अक्रूर इस प्रकार कहकर संबोधन करेंगे। क्यों ना हो, इसी पवित्र और मधुर यश का विस्तार करने के लिए ही तो वे लीला कर रहे हैं। तब मेरा जीवन सफल हो जाएगा। भगवान श्री कृष्ण ने जिसको अपनाया नहीं, जिसे आदर नहीं दिया, उसके उस जन्म को जी, जीवन को धिक्कार है। ना तो उन्हें कोई प्रिय है, ना तो अप्रिय, ना तो उनका कोई आत्मीय सुहृद है और ना तो शत्रु। उनकी उपेक्षा का पात्र भी कोई नहीं है। फिर भी जैसे कल्प वृक्ष अपने निकट आकर याचना करने वाले को उनकी मुंह मांगी वस्तु देता है, वैसे ही भगवान श्री कृष्ण भी जो उन्हें जिस प्रकार भजता है उसे उसी रूप में भजते हैं। ये सेम जो मैंने अंडरलाइन करी हुई लाइन, ये सेम गीता में भी लिखी है कि भगवान कहते हैं अर्जुन से कि जो जिस भाव से जितनी मात्रा में मुझसे प्रेम करता है, मैं भी उससे उसी प्रकार उतनी मात्रा में प्रेम करता हूँ। इसलिए वही सेम गीता वाली लाइन लिखी हुई है। जो उन्हें जिस प्रकार भजता है उसे उसी रूप में भजते हैं। वे अपने प्रेमी भक्तों से ही पूर्ण प्रेम करते हैं। फिर से पढ़ते हैं इस वाले श्लोक को। ना तो उन्हें कोई प्रिय है, ना तो अप्रिय, ना तो उनका कोई आत्मीय सुहृद है और ना तो शत्रु, उनकी उपेक्षा का पात्र भी कोई नहीं है। फिर भी जैसे कल्प वृक्ष अपने निकट या आकर याचना करने वाले को उनकी मुंह मांगी वस्तु देता है, वैसे ही भगवान श्री कृष्ण भी उन्हें जिस प्रकार भजता है उसे उसी रूप में भजते हैं। वे अपने प्रेमी भक्तों से ही पूर्ण प्रेम करते हैं।
मैं उनके सामने विनीत भाव से सिर झुकाकर खड़ा हो जाऊंगा और बलराम जी मुस्कुराते हुए मुझे अपने हृदय से लगा लेंगे। फिर मेरे दोनों हाथ पकड़कर मुझे घर के भीतर ले जाएंगे। वहाँ सब प्रकार से मेरा सत्कार करेंगे। इसके बाद मुझसे पूछेंगे कि कंस हमारे घर वालों के साथ कैसा। परीक्षित, श्वलक नंदन अक्रूर मार्ग में इसी चिंतन में डूबे डूबे रथ से नंदगांव पहुंच गए और सूर्य अस्ताचल पर चले गए। जिनके चरण कमल की रज का सभी लोकपाल अपने किरीटों के द्वारा सेवन करते हैं, अक्रूर जी ने गोष्ठ में उनके चरण उनके चरण चिन्हों के दर्शन किए। कमल, यवन, अंकुश आदि असाधारण चिन्हों के द्वारा उनकी पहचान हो रही थी। भगवान के चरणों में चार चिन्ह होते हैं, कमल, शंख का भी चिन्ह होता है। उनमें पृथ्वी की शोभा बढ़ रही थी। उन चरण चिन्हों के दर्शन करते ही अक्रूर जी के हृदय में इतना आह्लाद हुआ कि वे अपने को संभाल न सके, विह्वल हो गए। प्रेम के आवेग से उनका रोम रोम खिल उठा, नेत्रों में आंसू भर आए और टप टप टपकने लगे। वह रथ से कूदकर उस धूली में लौटने लगे और कहने लगे, अहो, ये हमारे शुभ प्रभु के चरणों की रज है। परीक्षित, कंस के संदेश से लेकर यहाँ तक अक्रूर जी के चित्त की जैसी अवस्था रही है, यही जीवों के देह धारण करने का परम लाभ है। जीवों के देह धारण करने का परम लाभ यही है। परीक्षित, परीक्षित से कहते हैं शुकदेव जी, इसलिए जीव मात्र का यही परम कर्तव्य है कि दंभ, भय और शोक त्याग कर भगवान की मूर्ति, प्रतिमा, भक्त आदि चिन्ह, लीला, स्थान तथा गुणों के दर्शन, श्रवण आदि के द्वारा ऐसा ही भाव संपादन करें। फिर से पढ़ते हैं ये वाला। परीक्षित, कंस के संदेश से लेकर यहाँ तक अक्रूर जी के चित्त की जैसी अवस्था रही है, मतलब उनकी जैसी कंडीशंस थी जब से वो कंस का उन्होंने सुना था तब से लेकर, यही जीवों के देह धारण करने का परम लाभ है। इसलिए जीव मात्र का यही परम कर्तव्य है कि दंभ, भय और शोक त्याग कर भगवान की मूर्ति, चिन्ह, लीला, स्थान तथा गुणों के दर्शन, श्रवण आदि के द्वारा ऐसा ही भाव संपादन करे। व्रज में पहुंचकर अक्रूर जी ने श्री कृष्ण और बलराम दोनों भाइयों को गाय दूहने के स्थान में विराजमान देखा। भगवान उस समय गाय धो रहे थे जब अक्रूर जी आए थे। श्याम सुंदर श्री कृष्ण पीताम्बर धारण किए हुए थे और गौर सुंदर बलराम नीलांबर। अब बलराम जी जो है वो नीलांबर धारण क्यों करते हैं, आपको ये बात पता है? इसलिए क्योंकि भगवान जो है ना वो नीले हैं, इसलिए उनको भगवान की हमेशा याद बनी रहे, इसलिए बलराम जी जो है वो हमेशा नीलांबर धारण करते हैं। ये रीज़न है। उनके नेत्र शरतकालीन कमल के समान खिले हुए थे। भगवान के नेत्र जो है वो कमल के समान है। उन्होंने अभी किशोर अवस्था में प्रवेश ही किया था। वह दोनों गौर श्याम निखिल सौंदर्य की खान थे।
घुटनों का स्पर्श करने वाली लंबी लंबी भुजाएं, सुंदर बदन, परम मनोहर और गज शावक के समान ललित चाल थी। उनके चरणों में तो हम लोग पढ़ रहे थे, उनके चरणों में ध्वजा, वज्र, अंकुश और कमल के चिन्ह थे। चार चिन्ह होते हैं भगवान के चरणों में, ध्वजा, वज्र, अंकुश और कमल। जब वे चलते थे उनसे चिन्हित होकर पृथ्वी शोभायमान हो जाती थी। जब वो चलते थे तो मिट्टी पे, जैसे अगर वो चलेंगे तो मिट्टी पे इन चारों इन चारों के चिन्ह उसमें दिखते थे। उनकी मंद मंद मुस्कान और चितवन ऐसी थी मानो दया बरस रही हो। वह उदारता की तो मानो मूर्ति ही थे। उनकी एक एक लीला उदारता और सुंदर कला से भरी थी। गले में वनमाला और मणियों के हार जगमगा रहे थे। उन्होंने अभी अभी स्नान करके निर्मल वस्त्र पहने थे और शरीर में पवित्र अंगराग था तथा चंद्र लेप का चंद्र का लेप किया था। परीक्षित अक्रूर अक्रूर ने देखा कि जगत के आदि करण, जगत का परम जगत के परमपति पुरुषोत्तम ही संसार की रक्षा के लिए अपने संपूर्ण अंशों से बलराम जी श्री कृष्ण के रूप में अवतीर्ण होकर अपनी अंग कांति से दिशाओं का अंधकार दूर कर रहे हैं। वे ऐसे भले मालूम होते थे जैसे सोने से मढ़े हुए मरकत मणि और चांदी के पर्वत जगमगा रहे हों। उन्हें देखते ही अक्रूर जी प्रेमावेग से अधीर होकर रथ से कूद पड़े और भगवान श्री कृष्ण तथा बलराम जी के चरणों के पास साष्टांग लौट गए। परीक्षित भगवान के दर्शन से उन्हें इतना आह्लाद हुआ कि उनके नेत्र आंसू से सर्वथा भर गए। सारे शरीर में पुलकावली छा गई। उत्कंठावश गला भर आने के कारण वे अपना नाम भी ना बतला सके। शरद का वत्सल भगवान श्री कृष्ण उनके मन का भाव जान गए। उन्होंने बड़ी प्रसन्नता से चक्र चक्रांकित हाथों के द्वारा, उनके हाथों में चक्र होता है भगवान के, इसलिए लिखा है चक्रांकित, चक्रांकित हाथों के द्वारा उन्हें खींच कर उठाया और हृदय से लगा लिया। इसके बाद जब वे परम मनस्वी श्री बलराम जी के सामने विनीत भाव से खड़े हो गए, तब उन्होंने उनको गले लगाया और उनका एक हाथ श्री कृष्ण ने पकड़ा तथा दूसरा बलराम जी ने। दोनों भाई उन्हें घर ले आए। घर ले आकर भगवान ने उनका बड़ा स्वागत सत्कार किया। कुशल मंगल पूछकर श्रेष्ठ आसन पर बैठाया और विधि पूर्वक उनके पांव पखार कर मधुपर्क, मधुपर्क का मतलब है शहद मिला हुआ दही आदि पूजा की सामग्री भेंट की।
भगवान ने उनको मधुपर्क दिया और पूजा की सामग्री दी। इसके बाद भगवान ने अतिथि अक्रूर जी को एक गाय दी और पैर दबाकर उनकी थकावट दूर की तथा बड़े आदर एवं श्रद्धा से उन्हें पवित्र और उनके गुणों से युक्त अन्न का भोजन कराया। भगवान ने अक्रूर जी के पैर दबाए और उनको भोजन कराया। जब वह भोजन कर चुके तब धर्म के परम मर्मज्ञ भगवान बलराम जी ने बड़े प्रेम से मुखवास, पान, इलायची आदि, खाना खाने के बाद इलायची लेते हैं ना, तो बलराम जी ने उनको इलायची दी और सुगंधित माला आदि देकर उन्हें अत्यंत आनंदित किया। इस प्रकार सत्कार हो चुकने पर नंद राय जी ने उनके पास आकर पूछा, नंद जी ने जो भगवान के जो पिता हैं, अक्रूर जी आप लोग निर्दयी कंस के जीते जी किस प्रकार अपने दिन काटते हैं? अरे उसके रहते आप लोगों की वही दशा है जो कसाई द्वारा पाली हुई भेड़ों की होती है। जिस इंद्रियाराम पापी ने अपनी बिलखती हुई बहन के नन्हे नन्हे बच्चों को मार डाला, आप लोग उसकी प्रजा हैं, फिर आप सुखी हैं और ये अनुमान तो हम कर ही कैसे सकते हैं। अक्रूर जी ने नंद बाबा से पहले ही कुशल मंगल पूछ लिया था। जब इस प्रकार नंद बाबा ने मधुर वाणी से अक्रूर जी से कुशल मंगल पूछा और उनका सम्मान किया, तब अक्रूर जी के शरीर में रास्ता चलने की जो थकावट थी वह सब दूर हो गई।